मिश्रा का लोगडाउन खुलने को लेकर बड़ा बयान प्रदेश सरकार ने किया फैसला ग्रीन जोन में सामाने गतिवीधियों को खोला जाएगा और और इंज जोन में होट स्पोर्ट के इलाकों को छोड़ बाकी में अंदर उनी गतिवीधियां होगी शुरू केंडर के गाइडलाइन आने के बाद सरकार कर रही है विचार नरुत्तम मिश्रा का बयान रेड जोन वाले इलाकों में केंडर के निर्देश के नुसार रहेंगे ग्रीन जोन वाले जिलो में सामाने गतिवीधियों को खोला जोएगा और इंज जोन वाले जिलो में होट स्प औरेंज जोन के अंदर हम जो इलाका जादा प्रभावित है और बाकी के हिस्से में हम गतिविदी प्रारम कर सकते हैं उस प्रभावित इलाके को छोड़ कर ऐसा विसे आया है लेकिन कल उस पर अंतिम रूप लिया जाएगा लेकिन ग्रीन जोन पर जहां बढ़ा दिया है वो 2,990 करोड पैसा किसानों के खाते में मानी मुख्यमंत्रीजी के द्वारा डाल दिया गया है तीर लाक अठारा हजार मैट टन गेउं सिर्फ एक दिन में खरीदा गया है और अभी तक कुल 28 लाक मैट टन गेउं किसान का खरीद लिया है दो हजार रुपए करोड का भुक्तान किसान के खाती में भेज दिया गया है मैंने ये तीन बातें इसलिए कहीं कि ये तीनों हमारी बड़ी आवादी की आर्थिक गत्विदी को संचालित करने वाली बाते हैं दो हजार नौसो नव्य करोड आप सबको मालूम होगा कि ये पैसा माननी शिवराज सिंग्जी ने मुख्यमंत्री बनने के बाद आके भीमा के जो दो सो बीस करोड रुपए जमा किये तब जाके वो मिला है कांग्रेस की सरकार ने ये पैसा जमा नहीं किया इससे बहुत जादा नुकसान प्रदेश का हो रहा था जो सिवराज सिंग्जी ने समाला इसी तरह से हम देखें तो गेहू की आवक हो गई है और जो बैंक से एक भ्रमकी इस्तिती पैदा होती थी कि वो किसान का बैंक सहकारी पैसा काट रहे तो उसको ततकाल रूप से 0% ब्याज पर वो उतना पैसा मिल जाएगा एक खुसी की बाद यह है आज आपने भी पड़ी होगी कि मंडी एक्ट में संसोधन कर दिया गया जैश अंडिया न्यूस चैनल की खबरों को लगतार अपने मुबाइल पर देखने के लिए सब्सक्राइब करें और सबसे पहले न्यूस नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को तबाएं